नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखिए, आज हम बात कर रहे हैं motherson sumi की, और अगर आप motherson sumi के शेयर होल्डर हैं तो आपके पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज आया होगा इनकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग का। तो देखिए दोस्तों, अगर हम इस शेयर के target की बात करें तो इसके बारे में भी बात करेंगे और क्या इसका सही टाइम है इसमें इन्वेस्टमेंट का, और आपने अगर इसमें एक मंथ पहले इन्वेस्टमेंट किया होगा तो आप आज की डेट में लॉस में दिखाई दे रहे होंगे, क्योंकि लगभग वहां से 14% का लॉस दिखाई दे रहा है और आपका पोर्टफोलियो अभी इसमें ऐसा लगता होगा कि ये शेयर अब अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देने वाला है और हमें इसमें अच्छा लॉस दिखाई दे रहा है। पर अगर आपने इसमें 6 मंथ में इन्वेस्ट किया होगा तो आप अभी बहुत अच्छे प्रॉफिट में होंगे और इसके टॉप लेवल पे बात करें तो 100% से ज़्यादा का रिटर्न ये दे चुका है। और अगर इसका मैक्सिमम चार्ट देखते हैं तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा मल्टी बैगर रिटर्न इसने दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 1,65,000% का रिटर्न। तो यही होता है दोस्तों पेशेंस, जिस पेशेंस का फ़ायदा देखने के लिए मिलता है। क्योंकि अगर बात करें यहाँ तक अगर शेयर की तो आप देखेंगे कि इतना ज़्यादा यहाँ प्रॉफिट नहीं है जितना कि होना चाहिए। तो लोगों के मन में लगातार ये बना रहता है। और दोस्तों यहाँ से आप देखेंगे 2008 के बाद इस शेयर में वापस से गिरावट हुई, 10-12 रुपए से ये वापस से 7 रुपए करीब आया, पर उसके बाद से इसने मुड़ के नहीं देखा है और अब लगातार ऊपर की तरफ जाता हुआ। ये एक टाइम था जब ये अपने टॉप लेवल की तरफ बढ़ गया और उसके बाद आपको यहाँ पर ये 2019 के बाद 18 के बाद आपको इसमें बड़ी गिरावट होते हुए दिखाई दी और कोविड के टाइम पर तो ये बिल्कुल ही ज़्यादा डाउन हो चुका था, इसने अपने बहुत सालों के लेवल तोड़ दिए थे। पर अभी वापस से उम्मीद जगी है, उसकी बड़ी वजह है जो इस वजह से इस शेयर में अब बहुत अच्छा एक पोटेंशियल देखा जा रहा है। उससे पहले चलते हैं जो इसका मेल है जनरल मीटिंग की तरफ क्या है। तो अभी हम आ गए हैं अपने मेल की तरफ। यहाँ आप पढ़ सकते हैं Motherson Sumi system limited extraordinary general meeting of the equity share holders in scheduled on Thursday 29 April 2021 दस बज के पंद्रह मिनट पर ये मीटिंग होने वाली है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और अदर विजुअल ऑडियो विजुअल के द्वारा। यहाँ आप देख सकते हैं मेल आया हुआ है मेरे पास कल की डेट में, motherson sumi आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ आप दोस्तों मेल पे देख सकते हैं, यहाँ मेरा नाम आपको दिखाई दे रहा है और इस मीटिंग की तारीख आपको दिख रही है 29 अप्रैल दस बज के पंद्रह मिनट पे ये मीटिंग होने वाली है। इसमें ये कंसीडर करेंगे transact, transact the business as Set out the notice evening the EGM, मतलब कि ये जो आगे का बिजनेस है उसके ऊपर और लेन देन के ऊपर बातें होंगी। जिसमें देखिए अब इससे हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि कंपनी का जो मोटो है अब हमें वो देखने के लिए मिलेगा। और आगे इसीलिए जब शेयर होल्डर्स के साथ में मीटिंग होती है तो इसका मतलब कंपनी कुछ बड़े कदम उठाने वाली होती है और शायद हो सकता है ये कोई फंड रेज करने की बात भी यहाँ पर सामने आ सकती है। अभी फ़िलहाल जो इन्फॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन ई वोटिंग के लिए आप जो अवेलेबल है motherson sumi की साइट पे जा सकते हैं या फिर आप e voting dot N S D L dot com पे जा कर के देख सकते हैं। बाकी आपके पास अगर शेयर होल्डर हैं तो आपके पास भी ये मेल आ चुका होगा, आप अपने मेल बॉक्स में जा कर के पूरा मेल रीड कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको सब कुछ पता लग जाएगा। तो इसमें आप यहाँ देख सकते हैं कि जो 15 मिनट पहले आपको आना होगा फर्स्ट 1000 मेंबर्स के लिए और 15 मिनट बाद तक ये शेड्यूल टाइम इसका रहने वाला है। आपकी यूजर आईडी और पासवर्ड ई वोटिंग के लिए चाहिए होगा और अगर आपके पास नहीं है तो आप उसको ओटीपी के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हैं, अदरवाइज आप पासवर्ड फॉरगेट भी कर सकते हैं। यहाँ आपके लिए ये साइट बता रखी है, आप जाकर के वहाँ विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए अभी हम ये कह सकते हैं कि अब आपके लिए motherson sumi में एक अच्छा कुछ ना कुछ देखने के लिए मिलने वाला है। और motherson sumi के अगर target की बात करें तो अभी आपके लिए शेयर डिस्काउंट पर अवेलेबल है और मार्केट में आपको शायद गिरावट भी देखने के लिए मिले, तब आपको ये शेयर भी डाउनफॉल की तरफ दिखेगा, क्योंकि मार्केट में अब कोविड नाइन्टीन की वजह से गिरावट होने वाली ज़रूर है थोड़ा ना थोड़ा, तो इसीलिए आप भी थोड़ा सा सतर्क रहें। बट ये शेयर आप मल्टीबैगर के तौर पे अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रख सकते हैं। अगर आप इसे 4 डिजिट में देखना चाहते हैं तो आप इसे कम से कम 2-3 सालों के लिए अपने पास होल्ड करके रखिए। आप इसे 4 डिजिट में देखेंगे ज़रूर, क्योंकि इनका जो कारोबार है वो कारोबार का तरीका और इनका जो कारोबार के जिन कंपनियों के साथ में इनके टाई अप्स हैं, जिनको ये अपना माल देते हैं, वो बहुत ही अच्छा है। और आने वाले दिनों में आपको जो ई व्हीकल आने वाले हैं, इलेक्ट्रिक का ज़माना आने वाला है, उसे देखते हुए हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि कंपनी की परफॉर्मेंस में हमें एक अच्छा ग्रोथ देखने के लिए मिलेगा आने वाले कुछ सालों में। तो अगर हम देखें तो इसका जो प्राइस रहने वाला है, अभी जो प्राइस है आपका 200 के नीचे ही चल रहा है और आपको इसमें अच्छी गिरावट भी देखने के लिए मिली। तो अगर आप दोबारा फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो आप एक इसके नीचे अगर आपको मिलता है शेयर तो बिल्कुल बेस्ट रहने वाला है और आप थोड़े दिन वेट कर सकते हैं, जब आपके पास ये अच्छे प्राइस पर उपलब्ध हो तब आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रख लीजिए। और अगर आप इसके होल्डर हैं तो आप बिल्कुल होल्ड रखिए, कितनी भी गिरावट पर इसको बेचना नहीं है। आप चाहें तो अपना प्राइस एवरेज करते हुए चल सकते हैं दोस्तों।
आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपना मेल चेक करिए।